क्या आपने कभी सोचा है कि आपको अपनी अगली छुट्टियों में किन देशों से बचना चाहिए? यात्रा करना एक सुखद अनुभव है जो हमें विविध संस्कृतियों, परिद्रिश्यों और व्यंजनों का पता लगाने का मौका देता है हालां कि सुरक्षा और सुरक्षा हमेशा प्राथमिक्ता होनी चाहिए जबकि प्रत्य एक गंतव्य का अपना अनूठा आकर्शन और आकर्शन होता है कुछ पर्यटक पर्यटकों के लिए अप्रत्याशित चुनौतियां पैदा कर सकते हैं राजनीतिक अस्थिरता से लेकर स्वास्थे संबंधी चिंताओं तक अपनी यात्रा की योजना बनाने से पहले सभी पहलूं पर विचार करना महत्वपूर्ण है तो तैयार हो जाए क्योंकि हम उन देशों की अपनी सूची के माध्यम से नेविगेट करने वाले हैं जिनसे आपकी अगली चुटियों पर बचना सबसे अच्छा हो सकता है हमारी सूची में पहले स्थान पर उत्तर कोरिया है रहस्य और सखत नियमों में डूबा एक देश इस रहस्य में स्थान की यात्रा करना फ्लाइट बुक करने और सूटकेस पैक करने जितना आसान नहीं है यहां आवाजाही की स्वतंतरता एक ऐसी अवधारना नहीं है जिसका परियठक आनंद ले सके आपको निर्देशित परियठन में शामिल होने की आवश्यक्ता होती है जो सखती से नियंत्रित होते हैं जिससे सहज रोमांच के लिए बहुत कम जगह बचती है इसके अलावा उत्तर कोरिया में नियम सखत है और उन्हें तोड़ने पर जुर्माना भी गंभीर हो सकता है यहां तक कि बिना अनुमती के फोटो खींचने का मासूम सकृत्य भी आपको परिशानी में डाल सकता है स्थानिये लोगों के साथ बात चीत भी बहुत अधिक प्रतिबंधित है जिससे संस्कृती और लोगों के बारे में वास्तविक अनुभव प्राप्त करना मुश्किल हो जाता है अप रत्याशित राजनीतिक माहौल से लेकर मनमानी हिरासत की संभावना तक संभावित जोखिम भी बड़े हैं ये कारक एक ऐसे वातावरन का निर्मान करते हैं जो अधिकान शियात्रियों द्वारा खोजे जाने वाले आराम दायक लापरवाह माहौल से बहुत दूर है इसलिए जब तक आप सخت नियमों और सीमित अन्वेशन के प्रशन सक नहीं है उत्तर कोरिया आपके लिए आदर्श अफकाश स्थान नहीं हो सकता है इसके बाद हमारे पास अफगानिस्तान है एक सम्रिध इतिहास वाला देश लेकिन वर्तमान में अस्थिरता से जूझ रहा है एशिया के मध्ध में स्थित अफगानिस्तान कई सभ्यताओं का उदगम स्थल रहा है इसकी संस्कृतियों और परंपराओं की जटिल टेपेस्ट्री इसकी विविध विरासत का प्रमान है फिर भी देश खुद को अस्थिर स्थिती में पाता है चल रहे संघर्ष और सुरक्षा मुद्धों से जूझ रहा है युद्ध की गूंज इसके उबढ़ खाब़ पहाड़ों और इसके शुश्क मैदानों में गूंचती रहती है जो इसकी एतिहासिक भव्यता पर चाया डालती है दुनिया भर की सरकारों ने इस देश की यात्रा के खिलाफ सख्त सलाह जारी की है और इसकी सुंदर्ता के बीच संभावित खत्रों की चेतावनी दी है अपहरन आतंकवादी हमले और नागरिक अशांती का खत्रा यात्रियों की सुरक्षा के लिए वास्तविक और तत्काल खत्रा है यह परियटन को समर्थन देने के लिए स्थानी बुनियादी धांचे की कमी के साथ मिलकर अफगानिस्तान को सबसे अनुभवी साहसी लोगों के लिए भी एक चुनौती पूर्ण गंतव्य बनाता है फिलहाल अफगानिस्तान के समर्थ इतिहास और संस्कृती की दूर से सराहना करना सबसे अच्छा हो सकता है हमारी सूची में अगला है सोमालिया एक ऐसा देश जो अपनी आश्चर्य जनक समुद्र तट्रेखा के साथ साथ अपनी महत्वपूर्ण चुनौतियों के लिए भी जाना जाता है अफरिका के हॉर्ण में स्थित सोमालिया एक शांदार समुद्र तट का दावा करता है जो 2000 मील तक फैला हुआ है लेकिन इसकी सुन्दरता अकसर इसके सामने आने वाली कई समस्याओं के कारण कम हो जाती है सोमालिया के तट पर समुद्री डकैती लंबे समय से एक समस्या रही है पिछले कुछ वर्षों में कई जहाजों का अपहरण किया गया है आतंकवाद भी एक महत्वपूर्ण चिंता का विशेश है विशेश रूप से आतंकवादी समुह अलशबाब कई हमलों के पीछे रहा है जिससे यात्रा पर विचार करने वालों के लिए सुरक्षा सर्वोपरी चिंता का विशेश बन गई है इसके अतिरिक्त पर्यटन बुनियादी धांचे की कमी का मतलब है कि सबसे साहसी यात्रियों को भी देश में नेविगेट करने में कठिनाई हो सकती है दुनिया भर के देशों द्वारा सोमालिया की सभी यात्रा के खिलाफ सलाह देते हुए कई यात्रा सलाह जारी की गई है इन चुनौतियों के कारण जब तक स्थिती में सुधार नहीं हो जाता सोमालिया की सुन्दर्ता की दूर से ही प्रशंसा करना सबसे अच्छा है हालांकि हर देश का अपना आकर्शन होता है लेकिन अपनी छुट्टियों की योजना बनाते समय सुरक्षा और सनरक्षा पर विचार करना आवश्चक है इस वीडियो के माध्यम से यात्रा करते समय हमने कुछ देशों के जटिल विवरणों पर गौर किया जो यात्रियों के लिए महत्वपूर्ण चुनौतियां पेश करते हैं हमने उत्तर कोरिया पर प्रकाश डाला उग, गोपनियता और रहस्य में डूबा हुआ देश जो एक समुद्ध हितिहास और आश्चर्य जनक परिद्रिश्यों वाला स्थान है लेकिन समुद्री डकैती, आतंकवाद और अराजक्ता से भी जूज रहा है इन में से प्रत्येक देश अपने अनूठे तरीके से आकर्शन और खत्रे के द्वंध्व को दर्शाता है वे हमें गहन अनुसंधान और सतर्कता के महत्व की याद दिलाते हैं अपनी यात्रा की योजना बनाते समय, यात्रा संबंधी सलाह पर ध्यान देना, राजनीतिक माहौल को समझना और किसी भी संभावित सुरक्षा मुद्दे से अवगत रहना महत्वपूर्ण है यात्रा का मतलब केवल रोमांच की तलाश करना या बकेट लिस्ट में गंतव्यों पर निशान लगाना नहीं है ये विभिन संस्कृतियों का अनुभव करने, नए लोगों से मिलने और हमारे क्षितिज को व्यापक बनाने के बारे में है हलांकि ये याद रखना सर्वो पर है कि ये संब्रिद्ध अनुभव कभी भी हमारी सुरक्षा और भलाई की कीमत पर नहीं आने चाहिए जैसे ही हम निशकर्ष निकालते हैं, आइए याद रखें कि सुन्दर्ता, विविधता और आश्चर्य से भरपूर ऐसे अंगिनत अन्य गंतव्य हैं जिनका अन्वेशन किया जाना बाकी है याद रखें, दुनिया विशाल है और घूमने लायक जगहों से भरी हुई है, तो आईए सुनिश्चित करें कि हम ऐसे गंतव्यों का चैन कर रहे हैं, जो न केवल उत्साह प्रदान करते हैं, बलकि सुरक्षा और मन की शांती भी प्रदान करते हैं